कहानी की शुरुआत एक वीरान जंगल से शुरू होती है और हमारी ये कहानी तीन बहनों पर आधारित है। सबसे छोटी बहन का नाम नीना था। नीना का स्वभाव नटखट और शरारती था। सबसे बड़ी बहन का नाम माया था, जो दिखने में काफी खूबसूरत थी। बड़ी होने के कारण माया घर के कामकाजों की तरफ ज्यादा ध्यान देती थी। बीच वाली बहन का नाम रिया था और रिया कम बोलने वाली लड़की थी। ये तीनों बहनें कभी भी जंगल से बाहर नहीं गई थी। ये तीनों ही पूरा दिन घर के काम और खेती कर गुजारती थी। इन तीनों की माँ की मौत कई साल पहले हो गई थी, जिसके बाद ये तीनों अपने पिता इग्नो के साथ रहती थी। इग्नो भी पूरा दिन खेती और शिकार कर ही गुजारता था। वैसे तीनों बहनों में बहुत प्यार था। इन तीनों को जब भी मौज मस्ती करने का मौका मिलता तो ये उसका पूरा पूरा फायदा उठाती थी। एक दिन पास वाले कस्बे से सू नाम का आदमी इग्नो के घर आता है। चालीस पचास बर्थडे मना चुका सू इग्नो का दोस्त था और वो हर महीने उससे मिलने जंगल में आता था। वो जब भी इग्नो के घर आता तो हमेशा ही लड़कियों के लिए तोहफे लेकर आता था। इग्नो को लगता था कि सू उसकी बेटियों को अपनी बेटियां समझता है और लड़कियां भी सू को अपने पिता जैसा ही मानती थीं। इस बार सू बड़ी बहन माया के लिए ज्वेलरी लेकर आया था, जबकि बाकी बहनों के लिए नए कपड़े लेकर आया था। माया को अपनी ज्वेलरी काफी पसंद आती है और वो इसे अपनी बहनों को भी दिखाती है। रात को सू पूरे परिवार के साथ खाना खाता है। सू जब भी इग्नो के पास आता था तो वो दो तीन दिन गुजार कर ही वापस जाता था। अगले दिन सू और इग्नो शिकार करने जंगल में जाते हैं। इग्नो आगे आगे जा रहा था, जबकि सू उसके पीछे पीछे चल रहा था। दोनों ने अपनी अपनी जरूरत के लिए अपने अपने बैग भी उठा रखे थे। थोड़ा आगे जाकर सू अपने बैग से एक सांप निकालकर इग्नो की शर्ट में डाल देता है। ये एक जहरीला सांप था और उसके काटने से इग्नो की वहीं मौत हो गई थी। थोड़ी देर बाद सू इग्नो की लाश घर ले आया था। तीनों बहनें अपने पिता की लाश देखकर बहुत रोती हैं। अगले दिन तीनों बहनें अपने पिता की लाश को दफन कर देती हैं। वैसे सू ने इग्नो का कत्ल पूरी योजना बनाकर किया था और ये बात लड़कियां नहीं जानती थीं। रात को सू बड़ी बहन माया से झूठ कहता है कि इग्नो की इच्छा थी कि हम दोनों की शादी हो जाए, मगर माया को सू की बात पर यकीन नहीं होता और वो शादी करने से मना कर देती है। माया की ना सुनकर सू को बहुत गुस्सा आता है, क्योंकि उससे शादी करने के लिए ही उसने इग्नो से दोस्ती की थी और अब उसे मार भी दिया था। अब वो माया से जबरदस्ती करने की कोशिश करने लगता है। माया की चीखें उसकी बहनों ने भी सुन ली थी। अब रिया सू के पीछे आकर पहले एक डंडा उठाती है और फिर उसी डंडे से सू की अच्छी तरह से धुलाई कर देती है। अगले दिन सू सिर पर पट्टी बांधकर घूम रहा था। वो तीनों बहनों से बात करने की कोशिश करता है, लेकिन कोई भी बहन उसकी तरफ ध्यान नहीं देती। थक हार कर सू अपने घोड़े पर सवार होकर जाने लगता है और उसी पर माया उसे आवाज देकर रोकती है। वो जल्दी जल्दी सू के पास आकर उसे उसकी ज्वेलरी वापस करती है, जिसके बाद सू फिर से आगे बढ़ने लगता है। अब माया जैसे ही अपने घर वापस आती है तो छोटी नीना उससे कहती है, अगर वो ज्वेलरी तुम्हें पसंद नहीं थी तो मुझे दे देती, मैं अभी सू से वो ज्वेलरी वापस लेकर आती हूँ। इतना कहकर वो सू को रोकने के लिए उसके पीछे दौड़ती है। माया उसे रोकने की काफी कोशिश करती है, लेकिन ज्वेलरी के लालच में नीना उसकी एक नहीं सुनती। वो जल्दी जल्दी सू के पास जाकर उसे ज्वेलरी मांगती है। सू एक गंदा आदमी था और वो नीना को बहला फुसलाकर एक तरफ ले आता है। इसके बाद वो पहले नीना की इज्जत लूटता है और फिर ज्वेलरी लेकर वहाँ से चला जाता है। थोड़ी देर बाद रात हो गई थी। दोनों बहनें काफी समय से नीना का इंतजार कर रही थी। जल्द ही नीना घर आ जाती है और फिर एक जगह बैठकर रोने लगती है। जब माया उससे उसके रोने का कारण पूछती है तो नीना उसे सब बता देती है कि सू ने मेरे साथ जबरदस्ती की। नीना की बात सुनकर माया बहुत दुखी होती है, जिसके बाद वो सू से बदला लेने का फैसला करती है। अगले दिन सुबह लू नाम का लड़का जंगल में आ चुका था। लू भी सू की तरह घोड़े पर था और वो सीधा बहनों के घर के बाहर आकर रुकता है। लू पहले घोड़े से उतरकर पानी पीता है और फिर घर के अंदर जाने लगता है। घर में सिर्फ नीना थी जो इस समय नहाने की तैयारी कर रही थी। लू की नजर जैसे ही नीना पर पड़ती है तो वो उसे देखने लग जाता है। नीना को भी जल्द ही पता चल गया था कि कोई उसे देख रहा है। अब वो जैसे ही शोर मचाती है तो लू घर से भागने लगता है। वो भागकर जैसे ही घर से बाहर निकलता है तो नीना की दोनों बहनें वहाँ आ जाती हैं। नीना का शोर सुनकर वो आते ही लू को पीटने लग गई थी, मगर लू ने डरा धमकाकर पहले रोकता है और फिर उन्हें बताता है, मैं सू का भतीजा हूँ। मेरे बाप की मौत के बाद सू ने मुझे गुलामों की तरह रखा था। इसी वजह से मैंने दुखी होकर कल रात उसे मार दिया और पुलिस से बचने के लिए मैं यहाँ आ गया। लू की बात सुनकर माया बहुत हैरान थी, क्योंकि अब वो चाहकर भी सू से बदला नहीं ले सकती थी। कुछ देर बाद लू बहनों के घर के पास ही एक झोपड़ी बनाने लग गया था। उसने अपने चाचा सू का कत्ल किया था और पुलिस से बचने के लिए अब वो इसी जंगल में रहने वाला था। अगले दिन लू के घर नीना आती है और अपनी मर्जी से उसके नीचे लेट जाती है। नीना को जब से पता चला था कि लू ने उसके साथ जबरदस्ती करने वाले को मार दिया, तब से उसे लू अच्छा लगने लगा था। देखते ही देखते नीना पूरा दिन लू के साथ ही गुजारने लगी थी। रात को जब उसकी बहनें सो जाती थी तो वो चोरी छुपे लू के घर आ जाती थी। एक रात नीना लू के पास गई हुई थी और इसी दौरान बीच वाली बहन रिया नींद से जाग जाती है। नीना को अपने बिस्तरे से गायब पाकर वो घर से बाहर आकर उसे ढूंढने लग जाती है। रिया के जाने के बाद माया की भी नींद खुल चुकी थी। उधर रिया धीरे धीरे लू के घर की तरफ बढ़ रही थी और उसी पर माया भी अपनी बहनों को ढूंढने के लिए घर से बाहर निकल आई थी। इसी बीच छोटी नीना चोरी छुपे लू के घर से निकलकर अपने घर वापस लौट आती है। दूसरी तरफ रिया लू के घर जाकर उससे कहती है, मुझे तुम पहले दिन से ही अच्छे लगते हो। इतना कहकर वो लू से प्यार करने लग जाती है और दोनों के बीच संबंध बन जाता है। दोनों बहनों को ढूंढते ढूंढते माया भी लू के घर तक पहुंच गई थी। वो जैसे ही घर के अंदर देखती है तो उसे रिया और लू बिना कपड़ों के प्यार करते दिख जाते हैं। दोनों को इस हालत में देखकर माया के भी तन बदन में आग लग चुकी थी। वो जल्दी जल्दी अपने घर आकर अपने ऊपर पानी डालती है ताकि वो अपने बदन की गर्मी को किसी तरह शांत कर सके। अगले दिन माया की दोनों बहनें सो रही थी और माया इसी का फायदा उठाकर सीधा लू के घर जाती है। वो लू को जहाँ से चले जाने को कहने आई थी, लेकिन लू उससे कहता है कि मैं तुमसे प्यार करता हूँ और तुमसे शादी करना चाहता हूँ। माया लू से शादी करने के लिए मान जाती है और वो भी लू के नीचे लेटकर उसके साथ संबंध बनाती है। अब तीनों बहनें एक ही लड़के से प्यार करने लगी थी और उस लड़के का नाम लू था। तीनों बहनों को एक दूसरे का सच पता था, लेकिन फिर भी तीनों चुप थीं। अब फैसला लू को करना था कि उसे कौन सी बहन पसंद है ताकि वो उससे शादी कर सके। कुछ दिनों बाद लू और माया शादी कर लेते हैं।
जिसके बाद माया अपना घर छोड़कर लू के साथ ही रहने लगी थी। दोनों खेती और शिकार कर पूरा दिन गुजारने लगे थे। उधर माया के घर छोड़ने के बाद उसकी बहनें भी खेती और शिकार कर दिन गुजारने लगी थी। माया के बाद रिया ही जंगल में जाल बिछाती थी और वही नीना का ख्याल रखती थी। अब कहानी कुछ महीनों बाद शुरू होती है। एक दिन माया लू को बताती है कि मैं माँ बनने वाली हूँ। माया की बात सुनकर लू बहुत खुश हो गया और खुशी के मारे नाचने लगा। कुछ दिनों बाद माया अपनी बहनों के घर आती है। माया को देखकर नीना तो खुश हो गई, लेकिन रिया अभी भी माया से नाराज थी। दरअसल रिया भी लू से शादी करना चाहती थी, मगर जब लू और माया की शादी हो गई तो उसने उन दोनों से बात करना बंद कर दिया। माया नीना के पास आकर उसे बताती है कि मैं माँ बनने वाली हूँ, बच्चे के अच्छे भविष्य के लिए मैं और लू कल ही जंगल छोड़कर हमेशा हमेशा के लिए शहर जा रहे हैं। माया की बात सुनकर उसकी दोनों बहनें रोने लगी थीं, क्योंकि वो समझ चुकी थीं कि शहर जाने के बाद माया कभी वापस नहीं लौटेगी। उसी रात जब लू और माया अपने घर में सो रहे थे तो रिया चुपके से लू का घोड़ा चुरा लेती है। रिया भले ही माया से नाराज थी, लेकिन वो कभी नहीं चाहती थी कि माया जंगल छोड़कर शहर चली जाए। वो माया को जंगल में ही रोकना चाहती थी और इसीलिए उसने लू का घोड़ा चुराया था। अगले दिन लू और माया ने जाने की तैयारी शुरू कर दी थी, मगर लू को अपना घोड़ा कहीं दिखाई नहीं देता, जिसके बाद वो उसे जंगल में ढूंढने लग जाता है। उधर माया को अपनी बहनों पर शक होता है और वो उनके पास जाकर उनसे घोड़े के बारे में पूछती है। दूसरी तरफ घोड़े को ढूंढता ढूंढता लू एक जाल में फंसकर हवा में लटकने लगा था। इसी दौरान जंगल में तूफान आ जाता है। नीना तूफान देखकर किसी सुरक्षित जगह की ओर जाने लगती है, जबकि उसकी दोनों बहनें बहस कर रही थीं। दूसरी तरफ लू अपना छुरा निकालकर जाल तो काट देता है, लेकिन नीचे गिरकर मर जाता है। उधर माया रिया को पीट पीट कर उससे घोड़े की पूछताछ कर रही थी और तभी उन दोनों पर आसमानी बिजली गिरती है, जिसके बाद दोनों बहनों की मौत हो जाती है। कहानी के आखिर में नीना कई दिनों बाद अकेली ही शहर पहुंच गई थी। अपनी बहनों की मौत के बाद वो जंगल छोड़कर शहर चली आई थी, ताकि यहाँ आकर नए सिरे से जिंदगी की शुरुआत कर सके। हमारी वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।